जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube channel Atul tech Bazaar में। दोस्तों मेरे हाथ में Realme 8 device, Realme 8 में Realme UI 3.0 beta update मिल चुका है सेकेंड बैच में। एंड यहाँ पे दोस्तों इसके रिगार्डिंग बहुत सारे वीडियोस मैं बना चुका हूँ, सारे वीडियोस सारे टेस्ट यहाँ पे हो चुके हैं। फिलहाल दोस्तों ये जो वीडियो फुल रिव्यू वीडियो जिससे आपको पता चल जाएगा कि जो C.02 update है Realme UI 3.0 early access का, ये आप कर सकते हो कि नहीं। ट्रायल वर्जन है दोस्तों, ट्रायल वर्जन आपको करना चाहिए या नहीं, सारे Bugs के बारे में इसमें बताऊंगा। एंड जो battery running, battery charging test है, Antutu Benchmark Score है, सारी कुछ जानकारी इसी एक वीडियो में आपको मिल जाएगी, जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कि आपको अपडेट करना है या नहीं। इसके अलावा दोस्तों कौन से नए फीचर्स यहाँ पे मिले हैं और कौन से नए फीचर्स मिलने चाहिए थे, सारी कुछ जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी ऐसे वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत से आ जाए। चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों सॉफ्टवेयर अपडेट सेटिंग में मैं जाके ले जाके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि भी कोई स्क्रीनशॉट नहीं है। एंड्रॉइड 12 का जो अपडेट है ये भी आपको Realme UI 3.0 के साथ मिला है। तो यहाँ पे आप इस तरह से जो स्टार एक यहाँ पे रख सकते हैं, यहाँ पे चेक कर सकते हैं एंड्रॉयड 12 है एंड इसके साथ ही साथ आपको बहुत सारे फीचर्स एक्स्ट्रा भी मिलते हैं। रैम एक्सटेंड करने वाला जो फीचर है रैम एक्सपेंशन का, वो यहाँ पे पहले भी था एंड अभी यहाँ पे आप फाइव जी बी तक रैम एक्सपेंड कर सकते हो। पहले भी ये ऑप्शन अवेलेबल था। फिलहाल दोस्तों जो नोटिफिकेशन पैनल है आप देख सकते हो सारा कुछ यहाँ पे चेंजेस हो चुका है। इसके अलावा कुछ नए फीचर्स भी यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल पे आपको मिल जाएंगे। ऊपर आप देख सकते हो मीडिया आउटपुट का ऑप्शन है, यहाँ पे जितने भी मीडिया कनेक्टेड रहेंगे सारी कुछ जानकारी आपको इसी एक टैब से मिल जाएगी। वैसे दोस्तों आपको नोटिफिकेशन पैनल किस ओएस का अच्छा लगता है, 2.0 या 3.0 का, कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा। यहाँ पे क्लीन अप का जो ऑप्शन है अभी अवेलेबल हो चुका है, क्योंकि दोस्तों जो Phone Manager ऐप है उसमें आपको क्लीन अप एंटीवायरस ऐप का ऑप्शन मिल जाता है। तो डेडिकेटेड बटन यहाँ पे अलग से दे दिया गया है कि डायरेक्टली आप यहाँ से जो है क्लीन अप कर सकते हो। ग्लोबल वर्जन में क्विक ग्लांस का ऑप्शन आपको मिलता है, बट यहाँ पे आपको गूगल फीड का ही ऑप्शन मिलता है, तो गूगल फीड से ही आपको काम चलाना पड़ेगा। वैसे आप इसे क्विक ग्लांस को इंस्टॉल करके यहाँ से हटा सकते हैं, इसकी एपीके भी चैनल पे मिल जाएगी। यहाँ पे स्मार्ट जो साइड बार है आप देख सकते हो, उसका लुक थोड़ा सा यहाँ पे चेंजेस कर दिया गया। इस तरह से आप आउट करोगे तो आप यहाँ पे अदर ऑप्शन पे जा सकते हो एंड अगर आप होम स्क्रीन पे लॉन्ग प्रेस भी करोगे तो भी आपको बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पे मिल जाएंगे, जो कि यहाँ पे थोड़ा सा लेआउट वगैरह यहाँ पे चेंज कर दिया गया। वॉलपेपर वाले ऑप्शन में अगर आप जाते हो तो यहाँ पे सिस्टम वॉलपेपर आपको थोड़े से नए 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 मिलते हैं, बट यार जो लाइव वॉलपेपर है रियलमी ने सारे के सारे ओल्ड ही रखे हैं। इसके अलावा इन्वेंटिव वॉलपेपर का एक अलग से ऑप्शन मिलता है। इसके थ्रू दोस्तों आप अपने जो फ़ोटोज़ हैं उससे कलर पिक करके यहाँ पे वॉलपेपर्स मिलते जुलते बना सकते हो। वैसे दोस्तों ये वाला जो फीचर है पहले भी मिलता था, फ़ोटोज़ जो ऐप है उसके अंदर आपको एडिट के ऑप्शन में ऑप्शन मिलता था, बट यहाँ पे अभी इसे अलग कर दिया गया है। लॉन्ग प्रेस करोगे एंड आप प्लस के आइकॉन पे जाओगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारे विजेट्स वगैरह देखने को मिलेंगे। क्लॉक विजेट्स कुछ नए यहाँ पे ऐड कर दिए गए हैं। जैसे ही आप इसे यहाँ पे टैप करोगे तो ये विजेट यहाँ पे ऐड हो जाते हैं। इसे आप यहाँ पे रिसाइज वगैरह कर सकते हो।
इसमें दोस्तों आप एक फोल्डर से दूसरे फोल्डर में आइकॉन को मर्ज कर सकते हो। वैसे 2.0 में भी हम ये कर सकते थे, वैसे मैं आपको बता रहा हूँ कि ऐसा हो सकता है एक आइकॉन से दूसरे आइकॉन को भी यहाँ पे आप फोल्डर में डायरेक्टली मर्ज कर सकते हो। वैसे इस अपडेट के बाद जो अबाउट फ़ोन है वो टोटली यहाँ पे चेंज हो चुका है, आप यहाँ पे देख सकते हो। एंड पहले वाला आपको अच्छा लगता था कि अभी का, मुझे मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे फर्स्ट वाला जो है उतना अच्छा नहीं लगता था, बट यहाँ पे Realme 3.0 में अबाउट सेक्शन काफ़ी अच्छा कर दिया गया है। एंड यहाँ पे जो अपडेट्स डिटेल्स हैं उसे भी काफ़ी बेटर यहाँ पे कर दिया गया है। एक और चीज़ दोस्तों जो आपको सबसे बेकार लगेगी वो है गूगल डायलर, क्योंकि गूगल डायलर अभी भी यहाँ पे अवेलेबल है, Realme 3.0 में से हटाया नहीं गया है। इवन दोस्तों जो 2.0 में वर्किंग पोजीशन में था इसमें अभी वर्क नहीं कर रहा है। बहुत जल्दी मैं एक, एक सपोर्टिव वीडियो लेके आऊँगा जिसमें गूगल डायलर जो है Realme 3.0 Android 12 पे वर्क करेगा। कैमरा ऐप का जो यूज़र इंटरफेस है उसे टोटली यहाँ पे चेंज कर दिया गया है, बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव अभी यहाँ पे लग रहा है पहले इससे। एंड मोर के ऑप्शन में अगर आप जाते हो तो यहाँ पे पेंसिल मिलेगा, जिससे कि आप ये जो टैब है इसे यहाँ पे रीअरेंज कर सकते हो। फिलहाल दोस्तों यहाँ पे जो नाइट साइड है, यहाँ पे जो वीडियो ऑप्शन है इसमें जो अल्ट्रा वाइड जूम का जो ऑप्शन है आपको थोड़ा थोड़ा सैमसंग जैसे लुक यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा। एंड बाकी सारे फीचर्स सेम ही है, बट ऊपर की तरफ आपको एक ग्रीन कलर का डॉट देखने को मिल रहा है। ये दोस्तों यहाँ पे बताता है कि कौन सी ऐप आपका कैमरा एक्सेस कर रही है, माइक्रोफोन एक्सेस कर रही है। ये एक्चुअल में एक एंड्रॉयड 12 का एक फीचर है जो कि प्राइवेसी के मामले में काफ़ी ज़्यादा बेस्ट है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे आपको बाकी सारे फीचर्स सेम ही देखने को मिलते हैं। एंड यहाँ पे अगर मैं मोर के ऑप्शन में आपको ले जाऊँ तो मोर के ऑप्शन में यार मुझे दो ऑप्शन यहाँ पे नए देखने को मिले हैं। पहले तो यहाँ पे मुझे शायद से हो सकता है मुझे कोई गलती हो रही होगी, लेकिन अगर ये नए हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। यहाँ पे दोस्तों जो टिल से फोटोग्राफी का ऑप्शन है जिसमें हम इस तरह की यहाँ पे ब्लरिंग फोटोग्राफी कर सकते हैं, ये मुझे यहाँ पे एक नया देखने को मिला है, या फिर मोर के ऑप्शन में अभी ऐड किया गया है, पहले ये बाहर था। एंड एक और ऑप्शन जो है यहाँ पे स्टेरी मोड का ऑप्शन अभी मुझे ऐसा लगता है कि नया देखने को मिला है, जिससे कि आप जो स्टार्स वगैरह की यहाँ पे एस्ट्रो फोटोग्राफी वगैरह कर सकते हो। इस अपडेट के बाद कैमरे में छोटे मोटे Bugs आपको देखने को मिलेंगे। अगर आप यहाँ पे फ़ोटो लेते हो तो यहाँ पे प्रोसेसिंग में बहुत ही ज़्यादा टाइम लेगा, लेकिन फ़ोटो जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छी आ रही है, ऐसा कुछ यहाँ पे इतना इशू नहीं है। तो फ़ोटोज़ के मामले में जो है अभी यहाँ पे छोटे मोटे Bugs है, ये जो Bugs है दोस्तों अपडेट के बाद क्लियर हो जाएंगे। Realme 8 में इस अपडेट के बाद 4G plus carrier aggregation का जो ऑप्शन था अभी भी नहीं मिलता है, तो भाई पता नहीं Realme ऐसा क्यों कर रहा है। Realme 8 में अभी तक ये फीचर नहीं दिया गया है। साथ ही साथ दोस्तों।
अच्छी बात यह है कि इसमें जो गेम स्पेस दोस्तों प्रोवाइड किया गया है, इस गेम स्पेस का लेटेस्ट वर्जन यहाँ पे दिया गया है 3.0.30। एंड इसमें दोस्तों आपको सारे लेटेस्ट फीचर मिल जाते हैं जो कि Realme UI 3.0 colour 12 में मिलते थे। एंड यहाँ पे आप गेमिंग डाटा भी यहाँ पे चेक कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप गेम कर रहे हो पबजी, BGMI या फिर फ्री फायर, तो यहाँ पे वॉइस चेंजर का ऑप्शन अवेलेबल है। बट यहाँ पे आप देख सकते हो this game does not support voice changer का ऑप्शन मतलब दिया है, बट यहाँ पे ये अभी तक सपोर्ट नहीं कर रहा है। थोड़ा सा ऑप्टिमाइजेशन की ज़रूरत है, मे भी यहाँ पे OT update के थ्रू इस Bugs को भी फिक्स किया जा सकता है। यहाँ पे दोस्तों आपको Phone Manager ऐप जो है आप देख सकते हो 12.6.0 वाला एक लेटेस्ट Phone Manager ऐप मिलता है, जिसमें clean up antivirus app available है जो पहले बैन कर दिया गया था। यहाँ पे आपको वेरियस फीचर्स मिल जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पे अगर आप ऐप मैनेजमेंट में जाते हो तो यहीं से आप डायरेक्टली कर सकते हो। टूल्स के ऑप्शन में आपको सारे ऑप्शंस इसी Phone Manager के ऐप में मिल जाते हैं, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। सेटिंग सेक्शन में आप जैसे ही जाओगे flexible windows and quick launch का ऑप्शन आपको दो एक नए टैब देखने को मिलेंगे। सबसे पहले फ्लेक्सिबल विंडो के बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों फ्लेक्सिबल विंडोज़ जो है एक फीचर था फ्लेक्स ड्रॉप का 2.0 में, ये वही है मिनी विंडो स्प्लिट विंडो वाला जो फीचर है यहाँ पे वर्क करेगा। किसी भी सपोर्टिव ऐप या गेम को इस तरह से ड्रैग करके यहाँ पे रख सकते हैं एक शॉर्टकट के रूप में एंड इसे डायरेक्टली यहाँ से ओपन कर सकते हो। तो भैया यहाँ पे जो ये जो फीचर है इसे थोड़ा सा ऑप्टिमाइज़ किया गया है, वैसे ये ओल्ड फीचर ही है। क्विक लॉन्च में आप पांच ऐप को इस तरह से रख सकते हो क्विकली ओपन करने के लिए। ये इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट वाले मोबाइल में ही वर्क करता है। डायरेक्टली आप इससे जैसे ही फिंगरप्रिंट से ओपन करते हो, ऊपर की तरफ अगर आप ड्रैग करते हो तो यहाँ पे जो फाइव ऐप जो आपने एडिट करके सेट करके रखी थी ये डायरेक्टली यहाँ से आप ओपन कर सकते हो। इसके लिए आपको अंदर जाने की ज़रूरत नहीं है। तो काफ़ी अच्छा यूज़फुल फीचर है। अब दोस्तों सेटिंग सेक्शन में आपको पर्सनलाइजेशन का ऑप्शन मिल जाएगा एंड ऊपर आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन मिलता है, जिससे आप खुश हो जाओगे कि भैया ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन यहाँ पे पर्सनलाइजेशन सेक्शन में दिया गया है। बट यार ये सेम वैसा ही है जो कि पहले ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में नहीं था, पर्सनलाइजेशन सेक्शन में नहीं था, बट अब यहाँ पे आ चुका है। बट यहाँ पे आपको कस्टमाइजेशन, AOD Customization ऑप्शन अभी भी नहीं मिलता। इसके रिगार्डिंग मैंने एक वीडियो बनाया था कि कस्टम रोम में सेम सेवन प्रो में सपोर्ट करता है तो एट में भी मे बी सपोर्ट करता होगा, बट यहाँ पे रियलमी ने शायद इसे डिसेबल करके रखा है। मे बी रियलमी शायद इसे OT update through fix कर दे। फिलहाल जो ऑप्शन आपको जो ये मिलते हैं क्विक सेटिंग वगैरह, ये सब ओल्ड ऑप्शन है। फिंगरप्रिंट एनिमेशन वगैरह ये सारे आपको ओल्ड ही देखने को मिलते हैं, कोई नया यहाँ पे ऐड नहीं किया गया है। कलर का ऑप्शन यहाँ पे नया ऐड किया गया है डिफ़ॉल्ट, और यहाँ पे बहुत सारे ट्रेंडी कलर्स आपको मिल जाएंगे। जैसे ही आप इसे सेट करते हो तो आपका जो मोबाइल का लुक है सारे कलर वो ऑटोमेटिकली चेंज कर देगा। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा फीचर है। एंड यहाँ पे अगर आप देखोगे कस्टम कलर भी यहाँ पे सेट कर सकते हो। इवन आप वॉलपेपर के।
अकॉर्डिंग भी कोई कलर यहाँ पे पिक कर सकते हो। तो भी ये वॉलपेपर जो आप जिस कलर का रहेगा उस तरह से आपका मोबाइल का लुक सारा का सारा वैसा हो जाएगा। बट यहाँ पे मुझे डिफ़ॉल्ट वाला ऑप्शन ही सही लगता है। आपको क्या ये डिफ़ॉल्ट वाला ऑप्शन सही लगता है, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। ग्लांस फॉर रियलमी का जो ऑप्शन है ये पहले भी ये फीचर अवेलेबल था, बट इसका यूज़ मैं आपको बता दूं कि लॉक स्क्रीन सेक्शन में आपको बहुत सारे गेम्स मिल जाते हैं, जो वॉलपेपर आप यूज़ कर रहे हो उसकी डिटेलिंग यहाँ पे मिल जाएगी। तो यहाँ पे आप छोटे मोटे गेम्स वगैरह खेल सकते हो एंटरटेनमेंट के लिए, ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। प्राइवेसी सेक्शन में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे काम किया गया है। अगर आप ऊपर की तरफ देखें तो यहाँ पे आपको प्राइवेसी डैशबोर्ड मिल जाता है अलग से। और ये दोस्तों एंड्रॉयड 12 का फीचर है, ये आपको बता देगा कि लोकेशन, कैमरा एंड माइक्रोफोन जो है किस किस ऐप ने कब कब एक्सेस की है, एंड अगर आपका कोई डाटा इंस्टॉल कर रहा है तो आप यहाँ से डायरेक्टली पता कर सकते हो। इसके अलावा बैटरी सेक्शन में अगर हम जाते हैं तो यहाँ पे डिमांडेबल फीचर था बैटरी के लिए, यहाँ पे हमने क्राफ्ट की डिमांड की थी जो कि रियलमी ने यहाँ पे पूरी कर दी है। और बैटरी का जो सेक्शन है, इसका जो इंटरफेस है, यूज़र इंटरफेस, इसे भी काफ़ी यूज़र फ्रेंडली जो बना दिया गया है। आप देख सकते हो पहले की तुलना में काफ़ी अच्छा दिखता है। Realme UI 3.0 में स्पेशल फीचर का एक अलग से टैब मिलेगा, बट यहाँ पे आपको सारे जो स्पेशल फीचर है इसके बारे में पहले ही बता चुका हूँ। Flexible window, quick return bubble, ये जो है सारे ओल्ड फीचर हैं, बट इसे एक नए टैब में डाल दिया गया है स्पेशल फीचर्स में। लास्ट में Realme Lab का ऑप्शन मिलता है जिसमें सारे फीचर आपको ओल्ड वाले ही मिलते हैं Realme UI 2.0 के। बीटा अपडेट है दोस्तों तो Bugs तो होंगे ही। तो यहाँ पे सबसे बड़ा मेजर जो Bugs आपको मिलता है वो व्हाट्सअप वीडियो कॉलिंग के समय मिल रहा होगा। व्हाट्सअप वीडियो कॉलिंग जो है डार्क हो रही है, मतलब यहाँ पे आपको कुछ दिखाई नहीं दे रहा होगा। मोस्टली यहाँ पे ये जो Bugs है ओडी अपडेट नेक्स्ट अपडेट में आपको क्लियर हो जाएगा। सेकंड Bugs दोस्तों, अगर आप यहाँ पे टॉर्च ऑन करते हो तो पावर बटन डबल टैप करने पे ये जो टॉर्च है पहले ऑफ हो जाता था इस तरह से, लेकिन अब ये नहीं होगा। यहाँ पे दोस्तों आपको एक सिस्टम की तरफ से मैसेज आएगा, जैसे कि आप यहाँ पे Realme X7 देखते हो, यहाँ पे अगर मैं इसे डबल टैप करता हूँ तो इसका जो टॉर्च है ऑफ हो जाता है, बट Realme 8 का अभी नहीं हो रहा है इस अपडेट के बाद। यहाँ पे आपको एक मैसेज देखने को मिलेगा सिस्टम UI की तरफ से, इस तरह से आपको यहाँ पे टॉर्च को ऑफ करना पड़ेगा, लेकिन पहले जो है डायरेक्टली हो जाता था। इसके अलावा दोस्तों इस अपडेट के बाद अगर आप गेमिंग कर रहे हो तो गेमिंग में आपको थोड़ा बहुत लैगिंग का सामना जो है करना पड़ सकता है। यहाँ पे बीटा अपडेट है, थोड़ा बहुत ओएस ऑप्टिमाइजेशन में भी टाइम लगता है, बट थोड़ा यहाँ पे जो है लैगिंग का इशू आपको देखने को मिलेगा। ये जो है ओटी अपडेट के थ्रू भी फिक्स हो जाएगा। बैटरी ड्रेनिंग के साथ साथ बैटरी चार्जिंग में भी आपको थोड़ा बहुत इशू आ सकता है। हमने यहाँ पे चार्जिंग टेस्ट किया था, वन आवर टेन मिनट में यहाँ पे मोबाइल जो है फुल्ली चार्ज हुआ था। पहले ये वन आवर के अप्रॉक्सीमेटली पास पास जो है चार्जिंग हो जाती थी, बट यहाँ पे चार्जिंग में अब थोड़ा सा डिले आपको देखने को मिलेगा। ये भी ओटी अपडेट के थ्रू फिक्स हो जाएगा।
Realme 2.0 C.24 update में जो Antutu benchmark score था 3,57,000 था एंड इस अपडेट के बाद जो Antutu benchmark score आया था 3,49,000 आया है। दोस्तों यहाँ पे कोई स्क्रीनशॉट नहीं है, इसलिए मैंने यहाँ पे वीडियो चला के आपको बताया Realme 8 का अपडेट के बाद Realme 3.0 update के बाद Antutu benchmark score आप देख सकते हो। थोड़ा बहुत ऑप्टिमाइजेशन की ज़रूरत है जो कि OTA update से फिक्स किया जा सकता है। ओवरऑल दोस्तों हमने सारे टेस्ट यहाँ पे करें हैं, इसके बाद ही फुल रिव्यू वीडियो बनाया, ऐसा नहीं कि पहले फुल रिव्यू वीडियो बना लिया। तो मैं अगर अपने ओपिनियन के बारे में बात करूँ कि आपको अपडेट करना चाहिए या नहीं, तो अगर आप ट्रायल वर्जन अपडेट छोटे मोटे Bugs के साथ करना चाहते हो, नया एक्सपीरियंस लेना चाहते हो तो कर सकते हो, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे पहले ही रियलमी बता देता है बीटा अपडेट है तो Bugs तो होंगे ही, बट ये जो Bugs है फिक्स हो जाएंगे। ऐसा नहीं है कि स्टेबल अपडेट मिलने के बाद सारे Bugs फिक्स हो जाएंगे, स्टेबल अपडेट मिलने के बाद भी धीरे धीरे सारे Bugs फिक्स होंगे। OS ऑप्टिमाइजेशन में थोड़ा सा यहाँ पे टाइम लगता है। तो अगर आप एक नया एक्सपीरियंस लेना चाहते हो android 12 Realme 3.0 का, तो इस अपडेट को यहाँ पे आपको कर लेना चाहिए। एंड अगर आप चाहते हो कि भैया मुझे Bugs वगैरह से कोई टेंशन लेना नहीं है टेंशन, तो आप जो है स्टेबल अपडेट का वेट कर सकते हो।
दोस्तों अगर आप इसी तरह से लेटेस्ट अपडेट चाहते हैं तो आप मेरे Telegram Group को जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आपको इस तरह से लेटेस्ट अपडेट मिलते रहें। एंड ओप्पो और रियलमी से रिलेटेड सिस्टम ऐप अपडेट के लिए सबसे पहले Oppo Realme system app global group को जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आपको सिस्टम ऐप के अपडेट मिलते रहें।
तो ये था दोस्तों Realme 8 Realme UI 3.0 का रियल रिव्यू वीडियो। रियल में यहाँ पे इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि कोई भी फेक स्क्रीनशॉट यहाँ पे नहीं है, सारी कुछ जानकारी आपको रियल ही मिलेगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा, लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, बोलते रहिए वंदे मातरम।